तो यार ये पिछले काफी सारे सालों से चल रहा है, लगबग 2-3 सालों से चल रहा है, कि जैसे JEE के जो examinations होते हैं, वो साल में एक बार से ज़ादा होते हैं, और इसके चलते क्या होता है, कि JEE के students को opportunities ज़ादा मिलती है, साल में 2-3 बार मौका मिल जाता है, कि अगर आपका ए एक exam की गलती को सुधार के बुसरे exams में अपना बैतरिन दे सकते हैं, बैसे ही NEET को लेकर भी चलना है, कि NEET की examination जो है, वो साल में एक बार से ज़ादा होने चाहिए, अब कि बार भी इसको लेकर questions उठाएं गये हैं, ministers द्वारा questions उठाएं गये हैं, और इस पर health ministry द्वारा reply भी किया गया है, एक official reply किया गया है, तो सबसे पहले questions को देखेंगे कि क्या question इसको लेकर उठाया गया है, उसके बाद health ministry का इस पर क्या reply आया है, उसको देखेंगे और इन सब के बारे में जानने के बाद हम जानेंगे कि अब की बार या फिर साल 2024 में, यानि कि अगले साल ह हमारा नीक का जो examination है, वो साल में एक बार से जादा, यानि कि साल में दो बार होगा या पिर नहीं, ठीक है, तो एक एक करके सभी points को cover करते हैं, वीडियो interesting है, तो वीडियो को last तक जरूर देखेगा, medical information के regarding ऐसी ही वीडियो आपको channel पर मिलती रहेगी, उसके लिए भी आप channel को subscribe जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, चलिए, देखते हैं, सबसे पहले headline आप देख सकते हैं, हिंदुस्तान टाइम्स की education desk की news है, we will need be health twice a year, health ministry says this, सबसे पहले जो response, जो question पूचा है, वो BGP के हैं, रमेश चन, इन्होंने पूचा था, कि need का जो exam है, वो twice हो सकता है, like engineering interest test जरी मेन हो गया, और भी काफी सारे government के exams होते हैं, तो government इसको लेकर क्या planning कर रही है, इसके उपर, इसको लेकर जवाब मांगा था, रमेश चंदर ने, ठीक है, तो इसको लेकर health ministry का क्या जवाब आया है, तो health ministry ने बोला है, there is no plan to conduct national eligibility come and trust test for undergraduate course twice a year, union health minister informed Lok Sabah on Friday, national medical commission NMC and national testing agency NTA have informed that there is no proposal to conduct neat using exams for providing two chances in a year, ministry of state for health and family welfare भाटी पावाद सेट, तो इनोंने बोला है कि जो NMC है, national medical commission और जो NTA है, national testing agency, इनकी तरफ से हमें कोई भी proposal या फिर कोई भी information नहीं मिली है, NEET exam को साल में दो बार करवाने को लेकर, इसके अलावा हमारा भी ऐसा कोई प्लान नहीं है अभी तक कि NEET exam को दो बार जो है, वो conduct करवाया जाए, तो 2023 का schedule तो already आ चुका है, और 2024 में भी बिलकुल उमीद नहीं दिख रही है, 90% तो नो ही है, 90% आपका ये जो examination है, वो twice नही करवाया जाएगा, सिर्फ एक ही चांस आपको दिया जाएगा, तो इसको लेकर जो भी other informations आ रही है, उस पर ध्यान ना देकर, आप इसपन ध्यान दीजे, सबसे पहले तो 2023 के students है, उनको सबसे ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि आपके exam को लगभग अभी एक से डेड़ महीना ही बचा है, तो आप ज़्यादा फोकस कीजिए अपने exam पर, इन सब फालतू बातों पर अभी time नहीं देना है, और 2024 के students भी जो है, वो भी अपना एक बार का chance ही लेके चलिए, दो बार chance आपको नहीं मिलने वाले है, 90%, आप कोई exception हो जाए, कमिस्ट्री के तरहां, फिर कुछ कहने ही सकते, लेकिन इस news के according और ये जो पूरा बातचित हुई है, इसी according तो यही लग रहा है, कि 90% ये chances जो है, और no ही जाने वाले हैं, ठीक है, बाकि आपकी इस पर क्या राय है, क्या opinions है, क्या thoughts है, वो आप comment section में लिख सकते हैं, ऐसी ही information आगे भी आ subscribe जरूर कर लीचेगा, मिलते हैं आप नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.